रेगिस्तान में बर्फ बारी यह सुनकर आपको थोड़ा अलग सा अटपटा लग सकता है, लेकिन यह सत्य है। दुनिया में पाये जाने वाले सबसे गर्म रेगिस्तान सहारा, सहारा डेजर्ट में 7 जनवरी 2016 को पूरे दिन बर्फ बारी हुई, यानि पूरे दिन बर्फ गिरती रही, जिसके कारण पूरा रेगिस्तान करीब 2 सेंटिमीटर्स बर्फ की परतों से ठक गया था। यह आश्रे चकित करने वाली घटना इस दुनिया में कोई पहली बार नहीं, बलकि पिछले 40 सालों में चौथी बार हुई थी। सबसे पहले यह घटना 1979 में हुई थी, तब करीब 1 घंटे बर्फ बारी हुई थी। वैग्यानिकों की माने तो यह घटना जलवायू परिवर्तन के करण हुई। वैग्यानिकों का यह भी अनुमान है कि आने वाले 1500 से 1700 सालों में यह गर्म मरुस्थल एक हरे भरे जंगल में बदल जाएगा। अब देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन मजे की बात यह है, दोस्तों की इस घटना ने लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। आपको क्या लगता है कमेंट करके अपनी बात हम तक पहुँचाए।